बिलासपुर शहर से 60 ग्राम पंचायत सिहडा के गाउं सिहडा घाट में बीदी राट एक दो मंजिला मकान अच्छानक गिर गया हलांके इस हाथसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है लेकिन पूरा मकान तहस नहस हो गया है इस घटना में करीब 15 से 20 लाख रुपे का केश कुमार ने बताये कि बुद्वार रात को भोजन करने के बाद परिवार के सदस्य घर के बाहर बैठे हुए थे करीब साड़े दस बजे मकान गिर गया मकान गिनने से वे धमाके की आवाज सुनकर आसपास के लोग मौके पर पहुँचे इस हाथसे में मकान में रखा सा मान मलबे के नीचे दब गया है इसमें फ्रेज वाशिंग मशीन वर गिजर सहीत अन्य सामान शामिल है इसके नावा मकान के बाहर एक स्कूटी खड़ी थी वह भी मलबे की नीचे दब कर पुरी तरह से क्षति ग्रस्त हो गई है यही नहीं मकी पीसने का क्रैशर को भी काफ मुआफजा दिया जाए सूचना मिलते ही जिला परिश्य द ध्यक्ष मुस्कान, पंचायत उप्रधान राकेश कुमार, बीडीसी सदस्य रीमाव, वाट सदस्य जम्ना देवी भी मौके पर पहुंची क्रेब सड़ी 11 बजे एक फोन आया, तो मुझे बताया गया कि गोल्डी कुमार का मकान दो मेंजला मकान गिर चुका है, और बहुत जादा नुक्षान हो चुका है, तो मैं रात को सड़ी 11 बजे, सड़ी 11 पने बार बजे यहां पहुंचा तो मैं देखा कि यहां पे इनका दो मेंजला मकान गिरा हुआ था, और जिसमें जो एनका बहुत जादा नुक्षान हो आए, स्कूटी, थैसर, और कीचन का समान, गैस स्लिंडर, फ्रीज, वाशिंग मिशिन, वो सारा अस्तरिस्त हो चुका था, तो उसके बाद मैंने फोटो फाटो दिये थे शाम को, और उ हम साड़ी 11 बार अबजे पहुंच आएंगा, और जितनी हल्प होगी सासन की तरफ से, तो हम उनकी करने की पुरण कोशिश करेंगा, मैं सासन से यही दिमांड करता हूँ कि जो भी उनका जानमाल का नुक्सान हुआ है, तो उनका थोड़ा, उनको मुवजा मिले और इनकी ह लाइफ टैम्स टीवी के लिए बिलासफुर से सुभाश के रिपोर्ट गोईमोटर.com पर